आइए जानते हैं हिंदी की कहानी और कहानीकार के बारे में और निबंध के बारे में भी, और जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, जैसे कि निबंध, आत्मकथा और जीवनी, तो उससे रिलेटेड चीज़ का अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं कहानी से। देखिए हमारा मेन फैक्ट्स यहाँ पे है ये कि कहानी कहानी जो है हिंदी का प्रथम आधुनिक कहानी इंदुमती है और इसके लेखक यानी कि रच रचयिता है किशोरीलाल गोस्वामी। और देखिए जो कुछ प्रमुख कहानी है उसके बारे में यहाँ पे इंडिकेट किया गया है, जैसे कि पहला पाठ डायन और शोभा यात्रा, कहानीकार है यानी कि लेखक है भीम साहनी। और दूसरा पॉइंट है यहाँ पे कुहासा और मौत का नगर, और इसके लेखक हैं अमरकांत। और देखिए जो शकरनामा है और खोज है वो संजीव ने लिखा है। और नेक्स्ट पॉइंट है मैं हार गई और त्रिशंकु के लेखक हैं मनु भंडारी। और ललमनिया के लेखक हैं मैत्रेयी पुष्पा। और नेक्स्ट है यहाँ पे सिक्का बदल गया, जिसके लेखक हैं कृष्णा शोभती। देखिए कहानी और कहानीकार इसके बारे में देखते हैं। देखिए ग्यारह वर्ष का समय और कहानीकार हैं रामचंद्र शुक्ल। और कहानी है उसने कहा था, उसके लेखक हैं पंडित चंद्रधर शर्मा। और शतरंज के खिलाड़ी कक्कन और पंच परमेश्वर ईदगाह और मंत्र के लेखक हैं प्रेमचंद्र। आकाशदीप पुरस्कार ममता मधुआ और गुंडा, जिसके लेखक हैं जयशंकर प्रसाद। और नेक्स्ट है ज्ञान धान ज्ञान सॉरी ज्ञान दान उत्तराधिकारी और अमिसप्त के लेखक हैं यशपाल। और नेक्स्ट है धूप रेखा आहुति दिवाली और होली कि देखिए इसके लेखक हैं इला चंद्र जोशी। और नेक्स्ट है पिंजरा अंकुर पलंग उपेंद्र नाथ अश्व, इसके लेखक हैं। और नेक्स्ट है मेरा वतन आखिर क्यों आदि और अंत, इसके लेखक हैं विष्णु प्रभाकर। तिरंगे कफन और इतिहास के लेखक हैं अमृत राय। आइए निबंध के बारे में जानते हैं कि निबंध, देखिए निबंध जो है, निबंध का अर्थ होता है वो बंधन में बंधी हुई कोई वस्तु। देखिए जो कुछ इंपॉर्टेंट निबंध है उसके बारे में देखते हैं, जैसे कि चिंतामणि, इसके जो निबंधकार हैं यानी कि लेखक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। और देखिए नेक्स्ट है उल्मा क्लब और इसके निबंधकार हैं बाबू गुलाब राय। और अंत अंतस्थ स्थल, इसके लेखक हैं चतुरसेन शास्त्री। और नेक्स्ट है पंचपात्र और इसके लेखक हैं पदुमलाल पुन्नालाल। और देखिए जीवनी पे आते हैं कि देखिए जीवनी ये भी परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है, तो इसके बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए कलम का सिपाही जो है, जो है मुंशी प्रेमचंद की जीवनी है और इसे लिखा था अमृत राय ने।
और दूसरा है कलम का मजदूर, प्रेमचंद की ये भी जीवनी है और इसे लिखा है मदन गोपाल ने। और देखिए नेक्स्ट है निराला की साहित्य साधना, और ये निराला जी की जीवनी है और इसे लिखा था डॉक्टर रामविलास ने। और देखिए सुमित्रा नंदन पंत की जो जीवनी और साहित्य है उसे लिखा था जोशी ने। और आवारा मसीहा जो है ये शरद चंद्र की जीवनी है, इसे लिखा था विष्णु प्रभाकर ने। और चैतन्य महाप्रभु की जीवनी किसने लिखा था? अमृत नागर ने। और आत्मकथा के बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए जो हिंदी के आत्मकथा साहित्य में प्रथम आत्मकथा है वो क्या है? अर्धकथा है, जो जैन कवि की, जो जैन कवि बनारसी दास की है। सॉरी, जो देखिए हिंदी आत्मकथा साहित्य में प्रथम आत्मकथा अर्धकथा है और ये जीवनी है जैन कवि बनारसी दास की। देखिए यहाँ पे कुछ जो है आत्मकथा के जो इम्पोर्टेंट है उसके बारे में बताया गया है कि कुछ आप बीती कुछ जग बीती, ये किसने लिखा है? भारतेंदु ने। और मेरी जीवन यात्रा नेक्स्ट है और ये किसकी जो आत्मकथा है? राहुल सांकृत्यायन की। और देखिए नेक्स्ट है निज वृत्तांत, और ये किसकी जीवनी है? अंबिका दत्त व्यास की। देखिए साठ वर्ष एक रेखांकन, ये है यानी सुमित्रा नंदन पंत की और सॉरी आत्मकथा। और मेरी कहानी है और यह आत्मकथा है बाबू श्याम सुंदर दास की। देखिए क्या भूलूं कि या क्या याद करूं, ये है हरिवंश राय बच्चन की। और मेरी असफलताएं हैं बाबू गुलाब राय की। और मेरा जीवन प्रवाह है वियोगी हरि की। और नेक्स्ट है मेरी आत्मकथा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और देखिए तरुण स्वप्न जो है सुभाष चंद्र बोस का आत्मकथा है। और सत्य की खोज जो है राधा कृष्णन की। और आधे रास्ते और सीधी चट्टान किसकी है ये? के एम मुंशी की। और लास्ट है मेरी कहानी जवाहरलाल नेहरू की आत्मकथा है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।